तो इस पर कितने हॉर्न चला सकते हैं, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और ये लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर है जो हॉर्न चलाते हैं और ये Amplifier रखे हैं सामने। इन Amplifier में मैं बताऊंगा कि कितने ओम पर ये चलाना चाहिए ट्रांसफार्मर और कितने ओम पर ये डायरेक्ट चलाना चाहिए, जिससे हमारा ख़राब ना हो और आवाज़ भी दूर जाए, और इस पर कितने हॉर्न चला सकते हैं हम। तो इस ट्रांसफार्मर के बारे में बात करूंगा। ये 100 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है और 250 वोल्ट के ट्रांसफार्मर की बात करूंगा। 250 वोल्ट की लाइन मैचिंग जो होती है उसके बारे में बात करूंगा, इसके बारे में बात करूंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, स्किप ना करें। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, फेसबुक में आए तो पेज को फॉलो कर लो। तो आप लोग बहुत कमेंट करते हो कि भाई एक ट्रांसफार्मर पर हम कितने हॉर्न चला सकते हैं, तो ये हॉर्न हम कितने चला सकते हैं इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको। आप लोग बहुत कमेंट करते हो कि भाई ये ट्रांसफार्मर कहाँ मिलता है या कैसे लें और कहाँ पर मिलेगा, तो मैं इस वीडियो में सारी चीज़ क्लियर करूँगा। तो सबसे पहली बात हम ये करेंगे कि ये ट्रांसफार्मर लगाते ही क्यों हैं और क्या ज़रूरत है इसकी लगाने की। वैसे भी तुम हॉर्न चला सकते हैं, तो इसी के बारे में मैं बात करूँगा। तो ये लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर है, देख सकते हो 100 वोल्ट, ठीक है, ये लिखा है यहाँ पर 100 वोल्ट ट्रांसफार्मर है ये लाइन मैचिंग। और तो आप देख सकते हो ये रेड कलर का वायर है और ये नीले कलर का वायर है, ठीक है, ब्लू कलर का और रेड कलर का इस पर दिया है और लिख रखा है, देख सकते हो रेड और इधर ब्लू, ठीक है। तो ये दो तार आपको बांधने हैं Amplifier में, तो ये दो तार आपको Amplifier में बांधने हैं, लगाने हैं। मैं Amplifier में बता देता हूँ। और ये तार को आपको कुछ नहीं करना है, ये तार छोड़ देने हैं आपको। इस पर लिखा है 40 वाट और इधर दे रखा है इनपुट, तो ये ब्लू वाला हमें लगाना है Amplifier कॉम पर, तो ये छोड़ देने हैं, ये दोनों लगाने हैं। Amplifier में दिखा देता हूँ। तो जो भाई मेरे नहीं जानते हैं वो देख सकते हैं। तो ये देख सकते हो 84 ओम, 100 वोल्ट, 125 ओम, 250 ओम। तो इस पर लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर चलते हैं ये वाले, ठीक है। 250 वोल्ट का होता है वो चलता है और ये चलता है। तो आपको ये दोनों वायर रेड कलर का और ब्लू कलर का यहाँ बांधना है 100 वोल्ट पर, 100 वोल्ट, और यहाँ कॉमन पर ये ब्लू बांधना है, ये वाला, ये ब्लू हो गया। और रेड कलर का जो वायर है ये, ये बांधना है 100 वोल्ट पर, ठीक है। और ये जो लाइन है ये डायरेक्ट हॉर्न चलाने के लिए होती है, ये डायरेक्ट हॉर्न चला सकते हो इस पर। और ये ऑडियो का Amplifier है तो इसमें भी ढाई सौ की लाइन दी हुई है, देख सकते हो आप। यहाँ देखो दो सौ पचास है ओम और सौ वोल्ट तो इसमें भी ढाई सौ की लाइन है। और इधर स्पीकर चलते हैं, इधर लाइन मैचिंग चलती है, इधर स्पीकर चलते हैं, इधर लाइन मैचिंग चलती हैं। तो ये एस्को का दो सौ पैंसठ वाट है, ये साढ़े तीन सौ वाट है ऑडियो का। तो ये लाइन मैचिंग है 250 वोल्ट की, ढाई सौ की, ठीक है। तो वो ये हम बांधते हैं यहाँ पर, वाला कॉम है माइनस, तो एक तार यहाँ बांधते हैं और एक बांधते हैं 250 ओम पर, ठीक है, 250 वोल्ट। तो ये चलाते हैं। और एक बात, चलाते इसलिए हैं कि ज़्यादा लंबी लाइन पर हम यहाँ से करंट नहीं दे सकते। यहाँ से करंट देंगे तो भाई करंट नहीं पहुँच पाएगा, आवाज़ साफ़ नहीं निकलेगी, हॉर्न आवाज़ नहीं देगा सही। तो Amplifier यहाँ से ज़्यादा लंबे हॉर्न नहीं चला सकता और यहाँ से कितने भी लंबे डाल दो चला देगा। तो यहाँ से आप चलाते हो तो आवाज़ ज़्यादा दूर तक नहीं जाएगी और ज़्यादा लंबी लाइन होगी तो। और यहाँ पर चलाते हो तो आपको ये लाइन मैचिंग की ज़रूरत पड़ेगी, जो आप आवाज़ ज़्यादा चाहते हो, साफ़ आवाज़ चाहते हो तो। तो ज़्यादा आवाज़ आपके अगर हॉर्न नहीं देते हैं तो आप लाइन मैचिंग चलाओ यहाँ से और कितनी भी दूर हॉर्न डाल दो, रामायण जागरण भागवत, और आपकी आवाज़ बढ़िया जाएगी और ज़्यादा मतलब तेज़ होगी आवाज़। तो ये जो लाइन मैचिंग है इस पर हम एक ही यूनिट चला सकते हैं, हॉर्न चला सकते हैं और आपका ख़राब भी नहीं होगा जल्दी और बराबर आवाज़ निकालेगा कितनी भी दूर हम लगा दें हॉर्न। तो दो हॉर्न ना चलाएँ इस पर, एक ही हॉर्न चलाएँ और अच्छा चलता है, बढ़िया चलता है, साफ़ आवाज़ देगा और दूर तक आवाज़ जाएगी आपकी। तो लंबी लाइन के लिए ये एस्को का Amplifier बढ़िया रहता है, ज़्यादा हीट भी नहीं होता है और कितनी भी लंबी लाइन डाल दो बढ़िया चलाता है। तो ये Amplifier सबसे ज़्यादा बेस्ट रहता है और अच्छा रहता है। और ये और Amplifier हैं जो ये गर्म पड़ जाते हैं, लाइन मैचिंग डालो। और चाहते हो आप आवाज़ हॉर्न की दूर जाए तो ये लाइन मैचिंग आपको लगानी पड़ेगी, ज़्यादा दूर डालते हो हॉर्न तो। और ग्राउंड व्राउंड में तो ये यहाँ से चल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई। दूर आवाज़ के लिए ये लाइन मैचिंग ही लगानी पड़ेगी। और दूसरी बात, एल एम टी जो यूनिट है उसमें अंदर ये आती है और वो दूर लगा दो और आवाज़ सही देता है। तो आपका हॉर्न अगर आवाज़ ज़्यादा नहीं दे रहा है तो भाई एक काम करो, आप कॉपर का, प्योर कॉपर का ये तार चलाओ इस पर, बिल्कुल आवाज़ साफ़ निकलेगी और ज़्यादा आवाज़ देगा हॉर्न। जो भाई मेरे परेशान हैं आवाज़ से, आवाज़ दूर नहीं जा रही है हॉर्न की, तो प्योर कॉपर चलाओ और आपकी आवाज़ तभी दूर जाएगी। आप जो वैसा तार चलाते हो स्टील वाला और ब्लैक वाला, तो वो सही नहीं होता है तार, Amplifier पर लोड पड़ता है और आवाज़ आपकी ज़्यादा नहीं देता है। तो आप आवाज़ चाहते हो ज़्यादा दे तो आपको कॉपर चलाना पड़ेगा, प्योर कॉपर।
तो आवाज़ आपकी जाएगी दूर और साफ़ निकलेगी। और ये लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर आप मार्केट जाके लाइन मैचिंग बोल देना, लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर दे देगा। सौ वोल्ट का चाहिए तो सौ वोल्ट का मिल जाएगा, दो सौ पचास वोल्ट चाहिए तो दो सौ पचास वोल्ट का मिल जाएगा। तो मार्केट से ये ले आना और लगाओ और चलाओ। एलएमटी में ये अंदर आता है और एलएमटी भी हॉर्न ले सकते हो, यूनिट ले सकते हो आप। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलता हूँ अगली वीडियो में।